हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit and welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं सर्कल की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी के बारे में, जो कि है इंटरसेक्शन ऑफ चॉर्ड्स के बारे में। जब भी दो चॉर्ड्स या दो जीवाएँ मिलती हैं, इंटरसेक्ट करती हैं, एक दूसरे को काटती हैं, तो क्या प्रॉपर्टीज बनती है, क्या फॉर्मूला बनता है, हम उस पर बात करने वाले हैं। ये एग्जाम में पूछे जाने वाले सबसे ज़्यादा क्वेश्चनों में से है, सर्कल से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस इस पर्टिकुलर टॉपिक से बनते हैं, तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है और बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आगे आने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की और सबसे पहले देखते हैं हमेशा की तरह बेसिक कंसेप्ट को। तो देखिए, हमें पता है चॉर्ड क्या होती है। चॉर्ड वो लाइन है जो कि एक सर्कल के अंदर से निकलती है, ठीक है। तो जैसे पहले स्ट्रक्चर या पहले सर्कल में हम देख सकते हैं कि यहाँ पर दो चॉर्ड्स हैं। कौन कौन सी है, नाम दे देता हूं मैं, एक को ए बी बोलता हूं, एक को सी डी बोलता हूं, ठीक है। तो मेरे पास दो चॉर्ड्स हैं, ए बी और सी डी। अब ये जो ए बी और सी डी है ये कहीं पर इंटरसेक्ट हो रही हैं, सर्कल में कहीं पर ये इंटरसेक्ट हो रही है। इस पॉइंट को मैं ई नाम दे देता हूं, ठीक है। तो अब मेरे पास है दो चॉर्ड्स ए बी सी डी जो कि इंटरसेक्ट हो रही हैं पॉइंट ई पर। यहां पर हमें एक चीज पता होना चाहिए जो one of the most important formula है ऑफ ऑल सर्कल, पूरे सर्कल का सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये क्या है, तो हम बोलेंगे कि ए से ई का डिस्टेंस, ए से ई का मतलब ए से इंटरसेक्शन का डिस्टेंस और बी से इंटरसेक्शन का डिस्टेंस, यानी एक ही चॉर्ड के दो पॉइंट ए और बी, इनसे इंटरसेक्शन की दूरी जितनी होगी उनका प्रोडक्ट, यानी ए ई और बी ई का जो प्रोडक्ट है ए ई इंटू बी ई, ये जो है ये कितने के बराबर होगा, तो ये हमेशा बराबर होगा दूसरी वाली चॉर्ड के जो दो पॉइंट्स है वहां से इंटरसेक्शन के दूरी के प्रोडक्ट के बराबर, यानी सीई इंटू डीई के। तो हम क्या लिखेंगे, सीई इंटू डीई। बात समझ में आई आपको? ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, one of the most important formula. अब देखिए, ये जो इंटरसेक्शन था ये सर्कल के अंदर था। एक केस ऐसा भी बनता है जहां पर ये इंटरसेक्शन सर्कल के बाहर होता है, तो यहां पर भी वही चीज है, चॉर्ड है ए बी और सी डी, ये दो चॉर्ड्स हैं A B C D, but इस बार ये इंटरसेक्ट कहां पर हो रही हैं, एक दूसरे को काट कहां पे रही हैं, ये काट रही हैं सर्कल के बाहर। सर्कल के बाहर पॉइंट है ई, ठीक है। अब देखिए यहां पर फॉर्मूले में कुछ भी चेंज नहीं होगा। हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि पॉइंट ए से इंटरसेक्शन की दूरी और पॉइंट बी से इंटरसेक्शन की दूरी, इनका प्रोडक्ट। ए से इंटरसेक्शन की दूरी का मतलब बनेगा ए ई इंटू बी से इंटरसेक्शन की दूरी का मतलब बनेगा बीई। अब यहां पर एक बात ध्यान रखिएगा, AE का मतलब यहां से लेके यहां तक की ये पूरी लेंथ की बात कर रहा हूं और BE का मतलब यहां से लेके यहां तक की पूरी लेंथ की बात कर रहा हूं। तो AE into BE ये किसके बराबर होगा? तो जो दूसरी चौड़ थी ना, इसके भी दो पॉइंट्स हैं, तो इनके भी एक एक पॉइंट से आपको इंटरसेक्शन का डिस्टेंस देखना है। तो सबसे पहले पॉइंट सी से ई का distance that is CE into D से इंटरसेक्शन की दूरी यानी DE इसके बराबर होगा। अब आप देख सकते हैं कि इन दोनों ही कंडीशंस में फॉर्मूले में कोई डिफरेंस नहीं है, फॉर्मूले में बिल्कुल कोई डिफरेंस नहीं है, बस यहां पर सर्कल के अंदर इंटरसेक्ट हो रहा था और यहां पर सर्कल के बाहर इंटरसेक्ट हो रहा है। बेसिक कंसेप्ट वही है, जो भी चौड़ है उनके जो दो पॉइंट्स हैं वहां से इंटरसेक्शन का दूरी का प्रोडक्ट दूसरी वाली चौड़ के जो दो पॉइंट्स है उनसे जो इंटरसेक्शन की दूरी है उनके प्रोडक्ट के बराबर होगा। तीसरा केस बनता है जहां पर हमारे पास होता है एक चौड़ और एक टेंजेंट। अब देखिए टेंजेंट क्या होती है, टेंजेंट भी एक प्रकार की चौड़ है, बस ये वो चौड़ है जो दो पॉइंट्स की जगह एक ही पॉइंट पर कट करती है। या मैं ऐसा बोलूं कि अभी तक ये दो दो पॉइंट थे सी डी, अब इसको मैंने नीचे खसका के ऐसा ले आया है कि अब सी भी यही है और डी भी यही है, दोनों पॉइंट एक ही जगह पर आ गए हैं। तो अब हमें यहां पर क्या करना है, तो सुनिए, सपोज ये ए बी है और ये है सी और ये है ई, तो अब यहां पर फॉर्मूला क्या बनेगा, बिल्कुल वही बनेगा ए ई इंटू बी ई। क्या लिखेंगे हम, ए ई इंटू बी ई, ये कितने के बराबर होगा? तो देखिए पॉइंट सी भी यही है, डी भी यही है, तो दो अलग अलग पॉइंट, एक ही पॉइंट को दो अलग अलग नाम देने का कोई सेंस तो बनता नहीं, तो हम क्या करेंगे, एक ही नाम देंगे सीई इंटू सीई, यानी ये बनेगा सीई का स्क्वायर। बोलिए बात समझ में आई आपको, क्लियर है? यही था बेसिक कंसेप्ट, इतना ही था, बट सबसे ज्यादा क्वेश्चंस इसी कंसेप्ट से पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो चलिए अब आते हैं सीधा क्वेश्चंस पर, एक एक करके क्वेश्चंस बनाएंगे, इजी लेवल से शुरुआत करेंगे और अच्छे लेवल तक क्वेश्चंस बनाने वाले हैं। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन पढ़ते हैं सबसे पहले। क्वेश्चन बोला है दो चौड़ है, एक सर्कल की दो चौड़ है, ए बी और सी डी, जो कि इंटरसेक्ट कर रही है पॉइंट ई पर। अब ये जो पॉइंट ई है ये कहीं पर भी स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि कहां पर है, तो हम बाय डिफॉल्ट ये मान के चलेंगे कि ये सर्कल के अंदर ही है, ठीक है। अब यहां पर हमें कुछ लेंथ भी दी है कि ए ई की लेंथ बताई है, बी ई की लेंथ बताई है, सी ई की लेंथ बताई है, पूछा क्या है, डी ई की लेंथ। तो सबसे पहले ना इसका एक सर्कल बना लेते हैं अपन, ठीक है, सर्कल बना लेते हैं। चलिए ये रहा हमारे पास एक सर्कल, ओके। इस सर्कल की दो चॉर्ड्स हैं, कितनी चॉर्ड्स हैं, दो चॉर्ड्स हैं। एक चॉर्ड सपोज ऐसी जाएगी, दूसरी चॉर्ड को मैं ऐसा बना देता हूं, ठीक है, तो इस चॉर्ट का नाम दे देते हैं भैया, क्या क्या चॉर्ट थी, तो एक का नाम था ए बी, दूसरे का नाम था सी डी। अब फॉर्मूला आपको याद आ गया होगा, मैंने अभी आपको क्या समझाया था, ये अगर पॉइंट ई पर इंटरसेक्ट कर रही हैं, पॉइंट ई पर इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो ए से ई की दूरी इंटू बी से ई की दूरी। ए ई कितना दिया है, तो ये दिया है चार सेंटीमीटर, बी ई कितना दिया है आठ सेंटीमीटर, सी ई कितना दिया है पाँच सेंटीमीटर। पूछा क्या है, डी ई, ये वाली लेंथ पूछी है। तो अब आपको फॉर्मूले में ये सारी चीजें पुट कर देनी है, काम हो जाएगा। फॉर्मूला क्या बनेगा, ए से ई इंटू बी से ई, तो ए ई इंटू बी ई ये किसके बराबर होगा, ये होगा सी ई इंटू डी ई के बराबर। बोलिए क्लियर है। ए ई की वैल्यू आपको पता है चार है, इंटू बी ई की वैल्यू आपको पता है आठ है, इक्वल्स टू सी ई की वैल्यू आपको पता है पाँच है, इंटू डी ई आपको निकालना है। बस डिवाइड कर दीजिएगा, ये कितना होगा थर्टी टू अपॉन फाइव, जिसका मतलब होता है सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर। ये वैल्यू है डी ई की, यानी ऑप्शन सही कौन सा होगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। तो I hope ये बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन आपसे बन गया होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, है कि नहीं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा हुआ है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोल रहा है ए बी सॉरी ए सी और बी डी जो है ना, ए सी और बी डी दो चॉर्ड्स हैं, प्रोड्यूस टू पॉइंट ई, यानी अब इन्हें बढ़ाकर ई पर मिलाया गया है, बढ़ाकर मिलाया गया है यानी ये सर्कल के बाहर कहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद बोला है intersection point of two C chords, AC की वैल्यू चार सेंटीमीटर है, सीई की वैल्यू आठ सेंटीमीटर है, डीई की वैल्यू सेवन सेंटीमीटर है, बीडी निकालना है। बिल्कुल बहुत बढ़िया सवाल है सीजीएल 2018 का। सबसे पहले मैं इसके लिए आपके पास एक डायग्राम बना देता हूं, एक सर्कल बना देता हूं, थोड़ी सी कंसेप्चुअल क्लियरिटी आ जाती है सर्कल से। ये रहा एक सर्कल। अब मुझे यहां पर क्या बनाना है, मुझे बनाना है दो चॉर्ड। बस यहां पर एक चीज का ध्यान रखिएगा कि क्योंकि ये दो चॉर्ड्स एक्सटेंड करने पर मिली है, एक्सटेंड करने का मतलब दो चॉर्ड्स को बढ़ाने पर ये मिली है, तो ये सर्कल के बाहर कहीं मिली है, ठीक है। आपको बोला ना कि आपको इन दो चॉर्ड्स को प्रोड्यूस्ड टू पॉइंट ई, यानी इन दोनों को ई तक बढ़ाया गया है, तो ये सर्कल के अंदर नहीं है, पॉइंट ई सर्कल के बाहर है, ठीक है। चॉर्ट कौन कौन सी थी, एक थी एसी, दूसरी थी बीडी, ठीक है। कहां तक, पॉइंट ई तक। अब जो जो लेंथ आपको दी हुई है जरा उसके बारे में बात कर लेते हैं। क्या क्या पता है मुझे, मुझे पता है एसी की वैल्यू चार सेंटीमीटर है। ध्यान से सुनिएगा, एसी का मतलब क्या है, यहां से यहां तक की लेंथ।
चार सेंटीमीटर है, ठीक है। अगला मुझे क्या बताया है, सीई, सीई का मतलब ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ कितनी है, आठ सेंटीमीटर है, एट सेंटीमीटर है। बोलिए क्लियर है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद मुझे क्या बताया गया है कि डीई, डीई का मतलब ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ कितनी है, सेवन सेंटीमीटर है। आपसे क्या पूछा है, बीडी पूछा है, बीडी मतलब ये वाली लेंथ आपसे पूछी है, ठीक है। फॉर्मूला क्या बनता है, तो देखिए फॉर्मूला मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले क्या समझाया था, ए से इंटरसेक्शन की दूरी इंटू सी से इंटरसेक्शन की दूरी, ए से सी, ए से इंटरसेक्शन, सी से इंटरसेक्शन। तो मुझे बताइए ए से ई की दूरी कितनी होगी, तो ए से ई की दूरी यानी यहां से यहां तक की टोटल दूरी कितनी आने वाली है, तो ये आने वाली है बारह इंटू इंटू किससे मल्टीप्लाई करना है, सी से इंटरसेक्शन की दूरी यानी आठ से, इक्वल्स टू, अब ये कितने के बराबर होगा, तो ये होगा बी से इंटरसेक्शन की दूरी। अब देखिए बी से ई, बी से ई को क्या बोलूं, अगर इसे मैं एक्स बोलता हूं, अगर इसे मैं एक्स बोलता हूं तो क्या मैं बी से ई की दूरी को सेवन प्लस एक्स बोल सकता हूं? बोल सकता हूं, बिल्कुल बोल सकता हूं। और फिर डी से ई की दूरी को क्या बोलूंगा, तो वो तो मुझे पता है सेवन है। यहां तक मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आपको क्या करना है, अब आपको x की वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालोगे, सेवन से सबसे पहले डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करने पर आते हैं। तो देखिए ये कितना बनेगा, ये बनेगा 96 इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा 49 प्लस सेवन एक्स। इसको इधर ले जाके माइनस जरूर कर लीजिएगा। माइनस करने पर कितना आएगा, माइनस करने पर ये आपको मिलेगा, माइनस करेंगे तो यहां पर ये आएगा सेवन और ये आ जाएगा आपका 47 upon seven equals to x. बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से आपको। अब जब इतना आपने कर लिया तो फिर अब इसे सॉल्व कर लेंगे, थोड़ा सा डेसिमल्स में जाएंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा है ना, सारे ऑप्शंस देखिए एग्जैक्ट नंबर में एक ही नंबर है जो कि डेसिमल में दिख रहा है और आपको पता है ये प्रॉपरली डिवाइड नहीं होगा, तो ऑब्वियसली आंसर 6.7 होने वाला है। थोड़ा सा डिवाइड करके देख लेंगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। अगेन बहुत ही प्यारा और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, cgl 2019 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बोला है ए बी और सी डी दो चॉर्ड हैं, intersect each other externally at point E, यानी ये सर्कल के बाहर मिल रहे हैं। अब क्योंकि ये सर्कल के बाहर मिल रहे हैं तो आपको पता है डायग्राम कैसे बनने वाला है। एक सर्कल रहेगा आपके पास, ठीक है, यहां से दो चॉर्ड सर्कल के बाहर ऐसे मिलेंगे, ठीक। इनका नाम क्या है, तो एक का नाम है ए बी एक का नाम है सी डी। कहाँ मिलेंगे? तो पॉइंट ई पर मिलेंगे जो कि सर्कल के बाहर है। इसके बाद क्या बोला है आपसे, ध्यान से देखिए। आपको बोला है कि AE की लेंथ 6 सेंटीमीटर है। AE का मतलब क्या है? ये पूरी की पूरी लेंथ ये कितनी है? 6 सेंटीमीटर है। आगे बोला है AB 2 सेंटीमीटर है। AB ये वाली लेंथ अगर 2 सेंटीमीटर है तो ये कितनी होगी? ये 4 सेंटीमीटर होगी। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई आपको? इसके बाद आपसे बोला है कि CE, CE का मतलब ये पूरी लेंथ, ये पूरी लेंथ आपकी कितनी है? 8 सेंटीमीटर है। और आपको निकालना क्या है? CD की लेंथ निकालनी है, CD की लेंथ निकालनी है। ज्यादा टेंशन ना ले। सपोज ये वाली लेंथ, ये जो लेंथ है ये अगर x है तो फिर मेरा फॉर्मूला क्या बनता है? तो देखिए फॉर्मूला क्या बनेगा, A से इंटरसेक्शन की दूरी और B से इंटरसेक्शन की दूरी, यानी AE इंटू BE, ये कितने के बराबर होगा? तो C से इंटरसेक्शन की दूरी और E से इंटरसेक्शन की दूरी यानी CE इंटू DE के बराबर होगा। ठीक है, मैं ये बार बार फॉर्मूला लिख के आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको ये दिमाग में बैठ जाए। एक बार ये बैठ गया तो हो सकता है आपको फॉर्मूला लिखने की जरूरत ना पड़े, आप सीधा नंबर लिखेंगे। क्या नंबर लिखेंगे कि भैया AE यानी 6 इंटू BE यानी 4 बराबर CE आपको पता है 8 है, DE आपको निकालना है और ये हो जाएगा DE की वैल्यू कितनी, DE की वैल्यू यहां से आ जाएगी 3 सेंटीमीटर। बट DE नहीं पूछा मुझसे, मुझसे उसने DE तो पूछा ही नहीं था, मुझसे क्या पूछा था, मुझसे पूछा था CD। तो अगर ये DE 3 सेंटीमीटर है तो इस 8 में से ये 3 को घटा देंगे तो कितना बचेगा, 5 सेंटीमीटर, यानी CD की वैल्यू आ जाएगी 5 सेंटीमीटर। 5 सेंटीमीटर यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था बट अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। बट उसके पहले आपके लिए एक छोटा सा अपडेट है। SSC target batch, crazy GK trick लाया है आपके लिए एसएससी टारगेट बैच, जो कि Root Application पर चालू होने वाला है। तो अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे सीजीएल हो, चाहे सीएचएसएल हो, चाहे एमटीएस हो, चाहे जीडी हो, तो बैच जरूर ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको Crazy GkTrick की सारी फैकल्टीज लाइव पढ़ाने वाली हैं। Root Application डाउनलोड जरूर करिएगा। तो चलिए अब आते हैं हम सीधा अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है हमारा अगला क्वेश्चन, अगेन बहुत ही बढ़िया सवाल। क्वेश्चन क्या बोलता है, एक सर्कल है जिसका सेंटर है ओ, एक सर्कल है जिसका सेंटर है ओ, इसमें ए बी और सी डी दो चॉर्ड हैं जो कि इंटरसेक्ट करती हैं पॉइंट ई पर। ठीक है, इसके बाद जो आपको डेटा दिया हुआ है उसको थोड़ा सा संभल के देखना, क्योंकि यहां पर AE और BE का रेशियो दिया है, CE की लेंथ दी है, DE की लेंथ दी है, AE बताना है। अब अगर ये कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है तो ज्यादा टेंशन मत लो, सबसे पहले एक सर्कल बना लो। एक सर्कल बनाते हैं, ठीक है, ये रहा एक सर्कल। कहीं पर भी ये नहीं बोला कि ये दोनों चॉर्ड्स जो है वो सर्कल के बाहर इंटरसेक्ट हो रही हैं, तो हम बाय डिफॉल्ट क्या मान के चलेंगे कि ये दोनों चॉर्ड्स सर्कल के अंदर ही कहीं इंटरसेक्ट हो रही होंगी। कौन कौन सी चॉर्ड्स हैं? एक है ए बी, दूसरी है सी डी। कहां पर इंटरसेक्ट हो रही हैं? पॉइंट ई पर। बात समझ में आ गई। अब जो डेटा दिया है उस पर बात कर लेते हैं। क्या बोला है आपको? ए ई और बी ई का जो रेशियो है that is one is to five, यानी ए ई और बी ई का जो रेशियो है ये वन एक्स, तो ये five x. One is to five का मतलब क्या होता है? रेशियो है ना, तो इसको वन एक्स और फाइव एक्स ले लेते हैं, ठीक है। आगे क्या बोला है? सी ई पाँच सेंटीमीटर है, सी ई पाँच सेंटीमीटर उसने खुद बताया, डी ई नौ सेंटीमीटर उसने खुद बताया, तो मुझे क्या पता करना है? मुझे बेसिकली ए ई की वैल्यू निकालनी है, यानी ये वाली वैल्यू, बेसिकली एक्स की वैल्यू निकालनी है मुझे, that's it, और कुछ नहीं। तो चलिए फॉर्मूला लगाते हैं यहाँ पर, ए ई इंटू बी ई यानी एक्स इंटू फाइव एक्स, ये कितने के बराबर होगा? तो सी ई इंटू डी ई के बराबर होगा, यानी पाँच इंटू नौ के बराबर होगा। अब मैं फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ, मेरे ख्याल से अब आपको फॉर्मूला दिमाग में बैठ गया होगा, ठीक है। पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, x square equals to nine आ जाएगा, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तीन आ जाएगी, और x की वैल्यू तीन आई तो ए ई जो कि वन था, ए ई जो कि वन एक्स था, इसकी वैल्यू तीन सेंटीमीटर हो जाएगी। बोलिए बात समझ में आई? ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगेन वेरी सिंपल, एक छोटा सा रेशियो का कंसेप्ट, उसको मिक्स कर दिया सर्कल के एक छोटे से कंसेप्ट से, और ये क्वेश्चन बन गया। बोलिए क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं, और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। बहुत ही बढ़िया सवाल, एक और अच्छा सवाल। सवाल क्या है देखिए, आपको बोला है पी ए बी एक सेकेंट है, पी टी एक टेंजेंट है, P is external point of circle, P T की वैल्यू दी है, पी ए की वैल्यू दी है, ए बी की वैल्यू निकालनी है। ज्यादा कंफ्यूज मत होइए, एक सर्कल बनाते हैं। सबसे पहले अपन क्या बनाते हैं, एक सर्कल। ये रहा अपना एक सर्कल, ठीक है। सेकेंड है पी ए बी, तो यहां से मैंने एक लाइन ऐसी ली, मुझे पता है पॉइंट पी सर्कल के बाहर है, ए यहां होगा और बी यहां पर होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। पीटी एक टेंजेंट है, पीटी टेंजेंट है यानी पी से एक टेंजेंट बनाना है मुझे, और इस टेंजेंट का नाम मुझे देना है पीटी। यहां तक कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब आपको जो डेटा दिया हुआ है उसको यहां पर पुट कर देते हैं। क्या क्या दिया हुआ है देखिए, तो हमें पता है कि पीटी की वैल्यू फाइव है, पीटी की वैल्यू फाइव है, बहुत बढ़िया, पाँच सेंटीमीटर है ये। इसके बाद क्या बोला है, पीए, पीए चार सेंटीमीटर है, यानी यहां से यहां तक की दूरी ये चार सेंटीमीटर है। बोलिए क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। आपको क्या पूछा है, ए बी पूछा है। अब सपोज ए बी की वैल्यू अपन एक्स ले लेते हैं, ये डिस्टेंस अगर मेरे लिए एक्स है तो फिर अब मेरे लिए काम काफी आसान हो गया। कैसे आसान हो गया, देखिए हमें यहां पर वही फॉर्मूला लगाना है, कौन सा, ए से इंटरसेक्शन की दूरी और बी से इंटरसेक्शन की दूरी, तो ए से इंटरसेक्शन की दूरी कितनी है, 4 सेंटीमीटर, इंटू बी से इंटरसेक्शन की दूरी कितनी है, तो 4 प्लस एक्स इतनी है। ये कितने के बराबर होगा, तो ये 5 के स्क्वायर के बराबर होगा, यानी 25 के बराबर होगा। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई? तो यहां से हम क्या बोलेंगे कि 4 से डिवाइड कर देंगे तो फोर एक्स, फोर एक्स नहीं, four plus x equals to twenty five upon four होगा, और इस 4 को माइनस कर लीजिएगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, twenty five upon four minus four, that is nine by four, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। तो अगेन देखिए कितना इजीली ये क्वेश्चंस बन जाते हैं आपसे, बस आपको अगर सही अप्रोच और सही फॉर्मूला पता है कि कैसे हमें इसे अप्रोच करना है तो ये क्वेश्चंस बहुत इजीली बन जाते हैं। बिल्कुल सीपीओ 2017 का क्वेश्चन था और अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, और लेंथ देखकर आप समझ गए होंगे कि मेंस का ही क्वेश्चन है, बड़ा है ना। चलिए क्वेश्चन देखते हैं सबसे पहले क्या लिखा हुआ है। P is a point outside the circle, P एक पॉइंट है जो कि आउटसाइड सर्कल है, and 13 centimetre away from the centre, centre से 13 सेंटीमीटर दूर है। किससे? सेंटर से। यानी एक सर्कल है, पहले एक सर्कल बना लेता हूं, एक सर्कल है इस तरह से, इस सर्कल का एक सेंटर है, ठीक है, इस सर्कल का एक सेंटर है, इस सेंटर से 13 सेंटीमीटर दूर एक पॉइंट है P। इस सर्कल, इस सेंटर से 13 सेंटीमीटर दूर एक पॉइंट है P। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मुझे पता है कि यहां से यहां की लेंथ 13 सेंटीमीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या बोला है। A second drawn from point P intersect circle point at A and B. एक सेकंड बनाना है, एक चॉर्ड बनाना है मुझे जो कि P से निकलेगा और AB नाम से दो पॉइंट्स पर सर्कल को कट करेगा, ठीक है। चलो तो ये 13 को मैं थोड़ा सा ऊपर लिख देता हूं ताकि स्पेस खाली हो जाए। ये यहां से यहां तक 13 सेंटीमीटर है, ठीक है। इसके बाद एक सेकेंड बनाना है, एक लाइन बनानी है P से, ये है A, ये है B। बोलिए बात समझ में आई आपको? यहां तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। अब आगे आपसे क्या बोला है कि PA जो है ये 9 सेंटीमीटर है, AB जो है ये 7 सेंटीमीटर है। तो अब देखिए AB हो गया 7 सेंटीमीटर, AP हो गया 9 सेंटीमीटर, और आपको क्या पता करना है, इस सर्कल का रेडियस। अब यहां पर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि भैया सर्कल का सेंटर या रेडियस कैसे पता करेंगे। रेडियस निकालने के लिए यहां पर हम छोटा सा एक ट्रिक अपनाएंगे। क्या है वो ट्रिक? तो ध्यान से देखिए, मैं अगर इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दूं यहां तक, तो क्या ये एक डायामीटर नहीं हो गया? हो गया। अब अगर सर्कल का रेडियस ये आर है तो ये भी आर होगा, यानी कुल मिलाकर ये टू आर हो जाएगा। बचा हुआ ये जो डिस्टेंस है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का, ये कितना होगा? थर्टीन माइनस आर हो जाएगा। बोलिए अगर यहां तक की बात समझ में आ गई है तो अब यहां से क्वेश्चन आपको बहुत इजीली बन जाएगा। बस एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, इस पॉइंट से इस पी पॉइंट की दूरी कितनी होगी? तो ये दूरी होने वाली है थर्टीन प्लस आर सेंटीमीटर। बस यहां पर दो चीजों का ध्यान रखिए। कौन कौन सी चीजें? इस पॉइंट से पी पॉइंट की दूरी होगी थर्टीन माइनस आर और इस पॉइंट से इस पॉइंट की दूरी होगी थर्टीन प्लस आर. कैसे होगी? सेंटर से तो ये तेरह है, सेंटर से ये तेरह है, ये आर है, तो बचा ये कितना? Thirteen minus are. Centre से ये तेरह है, ये आर है, तो ये टोटल डिस्टेंस कितना होगा? Thirteen plus are. बात समझ में आ गई? अब मैं वही फॉर्मूला फिर से लगा रहा हूं जो अभी तक लगाता आया था। क्या? देखो इस पॉइंट को सपोज मैं सी बोल देता हूं, इस पॉइंट को मैं डी बोल देता हूं, तो क्या होगा? बी से इंटरसेक्शन की दूरी और ए से इंटरसेक्शन की दूरी, तो देखो B P into A P ये कितने के बराबर होगा? तो सी से इंटरसेक्शन की दूरी इंटू डी से इंटरसेक्शन की दूरी, यानी C P into D P। बोलिए क्लियर है? अब बस इसे सॉल्व कर दीजिए, वैल्यू पुट कर दीजिए, काम खत्म, आंसर आ जाएगा आपका। देखिए बीपी का मतलब क्या होता है? बी से पी पूरा डिस्टेंस 16 इंटू एपी का मतलब क्या होता है? ए से पी 9 सेंटीमीटर, ये किसके बराबर होने वाला है? सीपी इंटू डीपी के। सीपी कितना है? देखिए सीपी है 13 प्लस आर और डीपी कितना है? 13 माइनस आर. बोलिए बात समझ में आई? अगर ये समझ में आया तो अब आप समझ चुके होंगे ये a plus B into A minus B का फॉर्मूला है। ये कितना बनेगा? तो ये बनेगा 144 इक्वल्स टू ये हो जाएगा 196, 169 minus R square. A plus B into A minus B formula सभी को पता है ना, A square minus B square होता है। अब इसको माइनस कर लीजिएगा, इधर उधर ले जाके आर की वैल्यू निकाल लीजिएगा। आपकी आर की वैल्यू कितनी आएगी? तो आर की वैल्यू आ जाएगी 5 सेंटीमीटर। आर स्क्वायर 25 आएगा, आर की वैल्यू 5 सेंटीमीटर, ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल और इजी सा क्वेश्चन था, बस यहां पर आपको इस पॉइंट को एक्सटेंड करना था। जैसे ही आप ये पॉइंट एक्सटेंड कर देते तो ये अगेन पूरी एक चॉर्ड हो जाती। अब दो चॉर्ड जो कि सर्कल के बाहर इंटरसेक्ट हो रही हैं, वही वाला सेम कंसेप्ट पूरा का पूरा एज इट इज उठाकर यहाँ पर हम अप्लाई कर देते। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, नहीं समझ में आया तो रिवाइंड करके एक बार वापस से देख लीजिएगा, पर देख जरूर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आपको ऐसा क्वेश्चन और भी आगे देखने मिल सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
cgl 2017 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन सबसे पहले पढ़ते हैं। एक पॉइंट P है जो कि सर्कल के बाहर है और 17 सेंटीमीटर दूर है सेंटर से। देखिए लगभग वही क्वेश्चन है, 2017 में भी लगभग यही क्वेश्चन पूछा हुआ था, 2019 में भी लगभग यही क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो चलिए ये क्वेश्चन आपके हवाले दोस्तों, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। ऑप्शन भी आपके सामने दिए हुए हैं। अगले सेशन जब भी मैं लूंगा तो जिन भी बच्चों ने सही आंसर दिया होगा एटलीस्ट उनमें से कुछ का नाम तो मैं जरूर लूंगा, ठीक है, फॉर योर एफर्ट्स। तो चलिए ये क्वेश्चन का आंसर मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन और पिछला क्वेश्चन लगभग सेम है, एक बार खुद ट्राई करिएगा, बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही प्यारा सवाल। cgl 2019 मेंस का क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपसे बोला है एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल समझते हैं? आइसोसेलेस ट्रायंगल का मतलब होता है समद्विबाहु त्रिभुज, यानी एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर हों, ठीक है। सपोज मैं इसको ए, बी और सी बोलता हूं, जिसमें ए बी और ए सी बराबर है, ठीक है। उसने खुद बोला है यहां पर कि ए बी और ए सी बराबर है। फिर उसने बोला कि एक सर्कल ऐसा है जो कि बी से निकलता है, passes through B, touching AC at mid point, AC को मिड पॉइंट पे टच करता है। एसी का मिड पॉइंट सपोज यहां पर है, तो एक सर्कल ऐसा है जो कि बी से निकलते हुए एसी के मिड पॉइंट को इस तरीके से टच कर रहा है। बोले यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। आगे उसने क्या बोला है, उसने बोला है कि ये एबी को इंटरसेक्ट करता है पॉइंट पी पर, यानी एबी को उसने इंटरसेक्ट किया है पॉइंट पी पर, तो ये है पॉइंट पी, ये वाला, ठीक। यहां तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे आपसे पूछा है एपी और एबी का रेशियो बताओ। एपी और एबी का रेशियो, एपी ये है और एबी पूरा है ये, इसका आपको रेशियो बताना है। अब देखिए अगर थोड़ा सा आंख खोलकर देखेंगे ना तो अभी तक जो पढ़ते आए थे ना ये वही क्वेश्चन है, बस यहां पर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा, आपको पता चलेगा कि अगर मैं ये वाली लाइन यहां से गायब कर दूं, ये वाली लाइन यहां से गायब कर दूं इस तरीके से, तो अब ये क्वेश्चन कुछ नया नहीं रहा आपके लिए। क्या ये कोई नया क्वेश्चन रहा आपके लिए? देखिए अगर मैं इसको इस तरीके से यहाँ से गायब कर दूं तो क्या ये अब कोई नया क्वेश्चन है? अब आपको दिख रहा है ना, ये एक टेंजेंट है। सपोज इस टेंजेंट को मैं टी बोल देता हूं, इस टेंजेंट का नाम मैं टी दे देता हूं, तो ये हो जाएगा ए टी, ये है एपी, ये है ए बी। तो मैंने क्या बोला था, जब भी एक चॉर्ड और एक टेंजेंट बाहर इंटरसेक्ट होंगे तो हम उसको कैसे लिखते हैं, हम देखते हैं बी से इंटरसेक्शन की दूरी, फिर हम देखते हैं पी से इंटरसेक्शन की दूरी, फिर हम देखेंगे टी से इंटरसेक्शन की दूरी, और क्योंकि ये टेंजेंट है तो ये स्क्वायर होने वाला है, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, फॉर्मूला बनेगा B A into P A equals to T A का होल स्क्वायर। बोलिए बात समझ में आई आपको? ये जो मैंने किया ये क्लियर हुआ आपको? नहीं हुआ? एक बार फिर से समझिए, एक बार फिर से समझिए। ये था हमारा ट्रायंगल, ये था हमारा ट्रायंगल, ठीक है। ये सेंटर पे कट हो रहा है। सेंटर पे कट होने का मतलब क्या होगा? सेंटर पे कट होने का मतलब होगा कि अगर ये साइड एक है तो ये वाला भी एक होगा, यानी एटी अगर वन है तो सीटी भी वन होगा। होगा कि नहीं होगा? बोलिए क्लियर है? तो ये टोटल लेंथ कितनी होगी? दो होगी। अगर एसी की टोटल लेंथ दो है तो क्या एबी की दो टोटल लेंथ भी दो नहीं होगी? क्योंकि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, इनकी ये दोनों साइड्स बराबर हैं। तो अगर मेरा एपी, एबी दो है, पी ए मुझे भी नहीं पता कितना है, और टी ए ये वन का स्क्वायर है, तो क्या मैं यहां से पी ए की वैल्यू नहीं निकाल सकता? पी ए कितना आ जाएगा? वन बाई टू आएगा कि नहीं आएगा? बोलिए बात समझ में आई? अगर पी ए की वैल्यू वन बाई टू आ गई है तो अब आप इजीली एपी और एबी का रेशियो बता सकते हो। एपी अभी अभी आपने क्या निकाला, ये है one by two ratio. AB अभी अभी मैंने आपको क्या समझाया था, एबी कितना होगा, दो होगा, तो यहां पर दो आ जाएगा, तो रेशियो कितना आ जाएगा, वन रेशियो फोर, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। और देखिए इतना सिंपल और इजी क्वेश्चन था ये, ठीक है। बस आपको थोड़ा सा नजरिया चेंज करना है। उसने ट्रायंगल बोल दिया तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज में मत घुस जाइएगा। देखिए तो एक चॉर्ड है, एक टेंजेंट है, तो यहां पर वही प्रॉपर्टी यूज होनी है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा, अगेन 2018 मेंस का क्वेश्चन, और 2018-19 दोनों में ही सेम क्वेश्चन लगभग पूछा हुआ है, तो आगे भी आपको इस टाइप के क्वेश्चंस अब प्री में या सी एच एस एल में या सी जी एल में या सी, एम टी एस में देखने मिल सकते हैं, तो इनको देखकर जरूर जाइएगा। क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा हुआ है। आपसे बोला है एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसकी साइड है ए सेंटीमीटर, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इससे पहले आइसोसेलेस बोला था, इस बार उसने खुद बोल दिया भैया इक्विलेटरल हूं मैं। एक ट्रायंगल है ए बी सी, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। साइड सबको याद रखनी है भैया, इक्विलेटरल ट्रायंगल सारी साइड्स बराबर होंगी। अब वो ए सेंटीमीटर हो कि बी सेंटीमीटर हो वो मैं बाद में देखूंगा। अगली लाइन पढ़िए क्या लिखा हुआ है। A circle through point B touching AC at point P। एक सर्कल जो कि B से निकला है पॉइंट AC को, AC को टच करता है पॉइंट P पर। अच्छा, ये जो पॉइंट P है इसकी भी कुछ खास बात है। क्या खास बात है कि एपी और सीपी का जो रेशियो है ये टू टू वन है, यानी A से P का डिस्टेंस ये अगर टू है तो C से P का डिस्टेंस ये वन होगा। तो अब पहली बात, ये अगर टू रेशियो वन में है, यानी अगर ये दो पार्ट है और ये एक पार्ट है, तो टोटल एसी कितना हो जाएगा? टोटल एसी तीन पार्ट हो गया, हो गया तीन पार्ट। अगर ये तीन पार्ट है तो ये क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये पूरा ए बी भी कितना पार्ट हो जाएगा? तीन। बी सी की लेंथ भी कितनी हो जाएगी? तीन। बात समझ में आई आपको? क्लियर है? अच्छा, आगे बोला है intersecting A B at point T. ये जो सर्कल है ये ए बी को इस टी पॉइंट पे कट कर रहा है। अब आपको इसको देखकर पुराना क्वेश्चन याद आ जाना चाहिए और ये मेरे ख्याल से अब सॉल्व हो भी जाना चाहिए, ठीक है। चलिए, क्या पूछा है आपसे? आपसे पूछा है एटी और बीटी का रेशियो। देखो एटी और बीटी का रेशियो, वही क्वेश्चन जो इसके पहले पूछा था 2019 में वही क्वेश्चन पूछा, 2018 में वही क्वेश्चन पूछा, 19 में आइसोसेलेस ट्रायंगल बोल के पूछा, 18 में इक्विलेटरल ट्रायंगल बोल के पूछा। बेसिक कंसेप्ट में कोई भी डिफरेंस है क्या? बिल्कुल नहीं है, सिर्फ उठाकर लगाने का है अब कंसेप्ट। ये तो टेंजेंट है, तो एपी हो गई टेंजेंट, तो ये तो हो गया दो का स्क्वायर। ये कितना आएगा? तो ये आएगा B A into T A. B A कितना है? तो ये तीन है। टी ए कितना है? तो टी ए मुझे नहीं पता, यही तो निकालना है। तो ये क्या हो जाएगा? टी ए की वैल्यू आ जाएगी चार बटे तीन। जैसे ही ये वैल्यू आ गई, अब आप रेशियो बता सकते हो। कैसे बता सकते हो? किस किस का? एटी और बीटी का। एटी कितना आया? अभी अभी एटी अपन ने निकाला चार बटा तीन, चार बटा तीन, ठीक है। आप रेशियो पूछा था इसके साथ बीटी का, बीटी मतलब ये रहा पूरा बीटी, बीटी पूछा है, ओके बीटी। अब आप मुझे एक बात बताओ, अगर ये चार बटा तीन है एटी, ये चार बटा तीन है, तो ये कितना होगा? ये कितना होगा? माइनस कर सकते हो, माइनस कर सकते हो। किस किस को माइनस करना है? तो देखो तीन में से, इस पूरे तीन में से इस चार बटा तीन को माइनस कर देना, ठीक है। तो थ्री माइनस चार बटा तीन, ये कितना आ जाएगा? पांच बटा तीन, और इसका रेशियो पांच बटा तीन ये आ गया। तीन से तीन कैंसिल, रेशियो आएगा four is to five, option B इसका सही आंसर होगा। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है। एटी और बीटी पूछा था, एटी और बीटी पूछा था, पिछली बार उसने एटी और एबी पूछा था। तो दोनों क्वेश्चंस को ध्यान से देख के जाइएगा, दोनों बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं, और जिस क्वेश्चन का मैंने आपसे कमेंट बॉक्स में आंसर पूछा है वो भी जरूर बताइएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक keep standing and stay safe. जय हिंद।